नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। और ये एक नोटिस आप लोग अभी देख सकेंगे JSSC के साइट पर, ठीक है। और ये नोटिस हो सकता है कि अगर आप लोग डीमोटिवेटेड हो गए तो थोड़ा बहुत आपको मोटिवेशन ये दे, ठीक है। ये एक टेंडर के लिए एप्लीकेशन दिया गया है और इसमें अगर आप लोग देखेंगे, इसको डिटेल में बताना तो अभी संभव नहीं है ये क्या है, लेकिन आप लोग इसमें अगर पढ़ेंगे ढंग से तो आपको बहुत चीज़ें समझ में आएंगी। बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के लिए अटेंडेंस, ठीक है, उसके बाद मार्किंग बाय डिजिटल फिंगरप्रिंट, ये पूरा जो प्रोसेस होता है किसी भी एग्जामिनेशन के टाइम पे, सीसीटीवी का पूरा अरेंजमेंट, उसके बाद फ्रिस्किंग यानी कि चेकिंग करना, कहीं किसी के पास कुछ है तो चेकिंग वगैरह जो भी होता है वो सब हो गया। Baggage management facility in examination centre, ठीक है, कोई बैग वगैरह लेकर के आ गया तो ये तमाम चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। और यहाँ पर दिया गया है कि जिनका एडमिट कार्ड रिलीज़ किया जाएगा, यानी कि टोटल संख्या क्या होने वाली है, उनके हिसाब से क्या चार्ज अमाउंट करेगी जो भी टेंडर को लेने वाले हैं, वो सारी चीज़ें बतानी है यहाँ पर। तो इसमें आपके लिए क्या है समझने वाली बात यहाँ पे ये है कि टेंडर के लिए अगर कोई नोटिस दे दिया गया है साइट पर, अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो ये टाइम पास के लिए नहीं है। मुख्यमंत्री के बात को भी आपको याद रखना है कि सारा मैगज़ीन लोड हो चुका है, बस अब ट्रिगर पे उंगली जाने वाली है। और नेक्स्ट आप लोगों को पहले ही बताया गया है और आप लोग भी कहीं ना कहीं से एंटिसिपेट कर ही रहे हैं कि फरवरी लास्ट तक आपके पास नियोजन नीति भी होगा। अब वो जैसा भी हो, क्या होगा नहीं होगा वो तो बात की बात है, उस पर अब ज़्यादा दिमाग लगा करके समय वेस्ट करना भी नहीं है। वो क्या होगा जो भी होगा उसको एक्सेप्ट करना ही करना है। एक बार नियोजन नीति बन जाएगी, टेंडर वगैरह दे दिया गया है, सारा चीज़ जल्दी जल्दी होगा, आपको फिर समय बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। और उसका पहला इंडिकेशन आज की नोटिस के थ्रू आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। आगे आपके ऊपर है कि अभी भी आप चिंता में बैठे रहिए या पढ़ाई करिए तो आपका डिसीजन होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पे सीबीटी की बात की जा रही है, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। हो सकता है कि सीजीएल या बाकी एग्जामिनेशन भी आपका ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाए, ठीक है। और यहाँ पर साफ साफ बता दिया गया है कि एक सौ पच्चीस रुपये से अगर ज़्यादा खर्च बैठेगा पर कैंडिडेट, ठीक है, तो वो JSSC खुद बियर करेगी, ठीक है। यानी कि फॉर्म वगैरह वैसे भी सौ रुपये में आपने भरा था तो सौ रुपये ही लगेगा। और वैसे भी JSSC के पास हम सबका हज़ार रुपये तो पेंडिंग है ही, आप सब जानते हैं, कोई इस पर बात करता भी नहीं है। बहुत सारे लोग बहुत बार JSSC गए, लेकिन उनको इसके बारे में भी एक बार क्वेश्चन रेस करना चाहिए था कि ये हज़ार रुपये आप लोगों ने क्यों रख लिए, इसको कब रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत आप लोगों को ये न्यूज़ दे करके थोड़ी बहुत आपको जिज्ञासा हो फिर से किताब उठाने की, अब हो ना हो अगेन ये आपके ऊपर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।